नमस्कार शिक्षक साथियों, मैं हूँ सुरेश हनुमंत सुतार। मैं श्री तुलजा भवानी स्कूल सोमाटने पुणे में शिक्षक हूँ। मैं छब्बीस सालों से गणित और विज्ञान का अध्यापन कर रहा हूँ। इस वीडियो के माध्यम से ज्यामिति के पाइथागोरस सिद्धांत, ये कठिन महसूस होने वाले विषय को सरल तरीके से कैसे पढ़ाएं और यह विषय सिखाने के लिए मज़ेदार तरीका कैसे हो सकता है, यह हम आज अध्यापन तंत्र के नज़रिए से देखेंगे। पाइथागोरस सिद्धांत बताने के लिए आवश्यक पूर्व ज्ञान में त्रिभुज का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल और द्विपद के विस्तार के सूत्र बच्चों को मालूम होना जरूरी है। सातवीं कक्षा में बच्चों ने पाइथागोरस का सिद्धांत और उसके सूत्र सीखे होते हैं। उन चीज़ों को याद करने के लिए हम उन्हें समकोण त्रिभुज कार्ड शीट या एक्रेलिक से बनाकर दे देंगे। फिर मैंने उनसे एक समकोण त्रिभुज का अवलोकन करने और उसकी समकोण करने वाली भुजाएं और कर्ण की पहचान करने को कहा। समकोण त्रिभुज का अवलोकन से समकोण करने वाली भुजाएं और कर्ण की पहचान करने के बाद जो त्रिभुज है उसे अलग अलग तरीके से घुमाकर दिखाए। यहाँ पे वो समझ जाएंगे कि समकोण करने वाली भुजाओं के सामने वाली बाजू कर्ण है। अब हमने जो गतिविधि की है उसमें हमने कौन कौन सी पद्धति का इस्तेमाल बच्चों से जवाब पाने के लिए किए, ये हम देखते हैं। शुरुआत में हमने एक समकोण त्रिभुज दिया है, उसके समकोण करने वाली भुजाओं पर बनने वाले वर्ग के क्षेत्रफल मापने के लिए कहे। यह गिनने के बाद कर्ण भुजा पर बनने वाले वाले वर्ग का क्षेत्रफल मापने के लिए कहे। अब वह देखेंगे कि कर्ण भुजा पर बनने वाला वाले वर्ग का क्षेत्रफल बाकी दो भुजाओं पर बनने वाले वर्ग के कुल क्षेत्रफल इतना होगा। अब यह बच्चे हमें बताएंगे। तत्पश्चात उनके अंदर की जिज्ञासा को सचेत करने के लिए आप उन्हें कुछ प्रश्न पूछ सकते हैं, जैसे कर्ण भुजा पर बनने वाले वर्ग का क्षेत्रफल यदि बाकी दो भुजाओं पर बनने वाले वर्ग के कुल क्षेत्रफल से बड़ा हो या छोटा हो तो वह किस प्रकार का त्रिभुज हो सकता है। अब आप बच्चों की समझ पाइथागोरस सिद्धांत के बारे में जानने के लिए उन्हें विविध नाप के समकोण त्रिभुज दे सकते हैं। ये देकर त्रिभुज के समकोण करने वाली भुजाओं की लंबाई व कर्ण नापकर पाइथागोरस के सिद्धांत की समझ आप देख सकते हैं।
पाइथागोरस के सिद्धांत की सिद्धता कई तरीकों से दे सकते हैं, लेकिन मेरी और बच्चों की भी एक पसंदीदा गतिविधि मैंने स्कूल में की। बच्चों को इसके लिए समान माप के चार समकोण त्रिभुज बांटने हैं। इसके लिए बच्चों के तीन चार के गुट बनाकर यह समकोण त्रिभुज उनमें बांटेंगे। उन्हें बताया कि इन चार समकोण त्रिभुज को ऐसे जोड़े कि उनके अंदर एक वर्ग बन जाए। मैंने उन्हें ऐसे समकोण त्रिभुज दिए और हर गुट के बच्चों का निरीक्षण किया। कुछ ने पतंग बनाया था तो कुछ ने आयत बनाया था। फिर मैं उस गुट के पास गया जिन्होंने यह ठीक तरीके से किया था। उस गुट गुट ने बराबर तरीके से चार त्रिभुज को जोड़कर एक वर्ग बनाया था। मैंने उनसे पूछा कि इस आकृति में कितने वर्ग बने हैं, तो कुछ छात्रों ने बताया कि एक बड़ा वर्ग बन गया है जिसके अंदर एक और वर्ग है। फिर मैंने उस गुट को उठाया और सामने की तरफ बुलाया। उसके बाद उन चार समकोण त्रिभुज के जोड़ की आकृति मैंने बोर्ड पे बनाई। इसके बाद उससे बनने वाले सूत्र का स्पष्टीकरण मैंने किया। बड़े वर्ग का क्षेत्रफल निकालने के लिए मैंने कहा और वो उन्होंने निकाला। फिर बड़े वर्ग के अंदर की पांच आकृतियां मतलब चार समकोण त्रिभुज और उनके अंदर बना हुआ एक वर्ग का कुल क्षेत्रफल बड़े वर्ग के क्षेत्रफल इतना होगा। इसका एक समीकरण मैंने बोर्ड पे लिखा और उससे द्विपदी का विस्तार करते हुए उस समीकरण को सुलझाते हुए आखिर हमें मिला c square is equal to a square plus b square. हमने गतिविधि जो की वो काफ़ी मज़ेदार थी। इसके बाद मैंने बच्चों को एक सवाल ऐसे पूछा कि बच्चों, हमारे पास चार समकोण त्रिभुज है, उसकी जगह पर यदि मैं आपको दो समकोण त्रिभुज दे देता तो यह c square is equal to a square plus b square यह सूत्र क्या हम निकाल सकते थे? उनकी जगह यदि मैं आपको दो समकोण त्रिभुज दे देता तो यह c square is equal to a square plus b square का सूत्र क्या हम निकाल सकते थे? अभी हमने गतिविधि का इस्तेमाल करके पाइथागोरस के सिद्धांत को सरल तरीके से कैसे बताया जा सकता है ये देखा है। इस प्रकार की गतिविधियां सिर्फ पाइथागोरस का सिद्धांत सिखाने के लिए ही नहीं बल्कि गणित में कई सारी अवधारणाएं स्पष्ट करने के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको यह भी बताना चाहूँगा कि ऐसी गतिविधियों के माध्यम से विभिन्न स्तर के छात्र मज़ेदार तरीके से गणित सीख सकते हैं। इस वीडियो के नीचे एक लिंक दिया गया है जहां आपको पाठ्यक्रम मिलेगा। पाठ्यक्रम को ध्यान से पढ़िए और फिर आपके कक्षा में भी इस पद्धति का इस्तेमाल करें। आपके इस्तेमाल के अनुभव हमारे साथ साझा करिए, यह मेरी विनती है। धन्यवाद।